हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने बात की थी कि मेरा ऑपरेशन, मेरे पैर की सर्जरी कैसे हुई, और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आज मेरी छुट्टी होने वाली है। फाइनली मुझे चौथा दिन है आज हॉस्पिटल में, और मैं बहुत परेशान हो गया था चार दिनों में, बहुत बोर हो गया था हॉस्पिटल में रहकर। आज मेरी छुट्टी हो जाएगी तो अंदर से बहुत खुशी है कि घर जाएंगे। हालांकि प्रॉब्लम तो है ही पैर में, पर फिर भी मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मैं आज घर जाऊंगा। और अभी थोड़ी देर के बाद डॉक्टर भी आने वाले हैं, मेरे पैर की ड्रेसिंग होने वाली है, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि ड्रेसिंग में क्या हुआ, कैसे हुआ, और उसके बाद फिर घर जाने की तैयारी, कैसे घर पहुँचते हैं, सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों, तब तक के लिए बस बने रहिए आप मेरे वीडियो में। तो फाइनली दोस्तों, डॉक्टर आ चुके हैं और मेरा पैर दोबारा से ड्रेसिंग करने के लिए। दोस्तों, आप देख सकते हैं डॉक्टरों की टीम काम कर रही है पैर के ऊपर, और अभी आप देखेंगे मेरे पैर का फर्स्ट लुक। तो देखा दोस्तों, फर्स्ट लुक आफ्टर सर्जरी, मेरा पैर कैसा दिख रहा है, कितना भयानक लग रहा है देखने में। जब सर्जरी हुई थी तब तो इतना भयानक नहीं था, क्योंकि तब ऐसा दिख नहीं रहा था। अभी जो मैंने देखा है तो कितना भयानक है दोस्तों, देखने वाले भी डर जाएंगे, ऐसी तस्वीर है मेरे पैर की। फिर भी कोई बात नहीं, जो हुआ वो तो हुआ ही। आज मुझे घर जाना है दोस्तों, ये काम ख़त्म होगा और उसके बाद मेरी छुट्टी हो जाएगी चार बजे। तो मैं अंदर से काफ़ी खुश हूँ घर जाने के लिए, और सारी तैयारियाँ हो गई हैं। बस ये है कि डिस्चार्ज होना है और उसके बाद मैं अपने घर के लिए निकल जाऊँगा। फिर मुझे डॉक्टर ने बताया है कि आपको एक वीक के अंदर या मतलब सेवन डेज़ के अंदर, फाइव टू सेवन डेज़ आपको फिर से आना है और डॉक्टर से मिलना है, उनको दिखाना है, जो भी कमी होगी जैसा भी होगा डॉक्टर आगे मुझे बताएंगे। तो सात दिनों के बाद मुझे फिर आना पड़ेगा। देखते हैं कैसे आएंगे, क्या आएंगे। हालांकि जाने के लिए तो मुझे लगता नहीं कि मैं ऐसे जा पाऊँगा, तो मुझे एम्बुलेंस या कैब करनी पड़ेगी। जहाँ तक मैं सोचता हूँ कैब कर लूँगा, क्योंकि पिछली बार दोस्तों जब मैं एम्बुलेंस से आया था तो एम्बुलेंस की सर्विस इतनी अच्छी नहीं होती है। एम्बुलेंस की सर्विस उन पेशेंट के लिए अच्छी होती है जिन्हें ऑक्सीजन वगैरह की ज़रूरत हो, तो हम लोगों को ऐसी ज़रूरत है नहीं, तो मैं एम्बुलेंस नहीं करूँगा, मैं कैब करूँगा। कैब में आराम ये रहती है क्योंकि उसकी जो सीटें होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ होती हैं, बैठने में बहुत आराम होता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। एम्बुलेंस में तो मैं एक बार आया था तो बहुत परेशान हो गया और बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हुई थी, इतना पैर हिल रहा था कि मुझे बहुत दर्द हुआ। तो इस बार मैंने सोचा है कि मैं एम्बुलेंस से रिटर्न घर नहीं जाऊंगा और मैं कैब करूंगा।
देखते हैं। तो ठीक है दोस्तों, ये काम हो जाए उसके बाद मैं फाइनली घर के लिए निकलता हूँ और देखता हूँ क्या होता है। दवाई भी अभी लेनी है, देखते हैं कितनी क्या दवाई देते हैं, मेडिसिन लेके फिर मैं घर के लिए निकल जाऊँगा। ठीक है, आपने देख लिया दोस्तों कैसे मेरे पैर का ये लुक आपने देखा, कितना भयानक लुक है पैर का सर्जरी के बाद। सर्जरी से पहले ऐसा नहीं था, पर क्या कर सकते हैं दोस्तों, जो है वो है। ठीक है, तो चलते हैं घर के लिए और देखते हैं अभी डॉक्टर आ जाएं और काम हो जाए, उसके बाद मैं घर के लिए निकलता हूँ। हाँ दोस्तों, एक बात और कहना चाहूँगा, अगर आप में से किसी के साथ ऐसा कुछ हुआ है और कोई जानकारी है या आप कोई हेल्प कर लेना चाहते हैं या कुछ अपने बारे में बताना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल में आप कमेंट कर सकते हो। साथ ही मैंने फेसबुक का लिंक दिया है, फेसबुक पेज का, वहाँ पे आप मुझे मैसेज कर सकते हो। और टेलीग्राम का भी लिंक मैं डाल दूँगा, तो आप मुझे वहाँ पे भी जुड़ सकते हैं और मैसेज कर सकते हैं। हे दोस्तों, फाइनली छुट्टी हो चुकी है और मैं निकल रहा हूँ घर के लिए। कैब आ चुकी है, बैठ गए हैं हम और बस निकल रहे हैं घर के लिए। आप देख सकते हैं अभी मैं घर पहुँचूँगा और फिर थोड़ी सी दिक्कत होने वाली है क्योंकि घर में या हॉस्पिटल में तो काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं, हॉस्पिटल स्टाफ होता है। घर पे तो इतने लोग नहीं होते हैं, दो एक लोग होते हैं घर पे, क्योंकि मैं यहाँ बाहर रह रहा हूँ रेंट पे, तो यहाँ पे इतने लोग तो नहीं हैं। देखते हैं कैसे क्या मैनेज होता है और जो भी होगा जैसे भी होगा हम आपको बताएंगे। तब तक आप अपना ख्याल रखिए और कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे प्लीज़ बताइए, मेरे साथ शेयर कीजिए दोस्तों। देखो, हर किसी को प्रॉब्लम होती है, अगर आप अपनी प्रॉब्लम को किसी के साथ शेयर करते हैं, कोई ना कोई ऑप्शन होता है, कोई ना कोई ऐसी बात होती है जो वो आपको बताएगा। हो सकता है आपके काम की हो। अगर कुछ चीज़ें ऐसी भी होंगी जो आप मुझे बताएंगे, हो सकता है वो मेरे काम में आ सकें। तो प्लीज़ दोस्त कांटेक्ट करने की कोशिश कीजिएगा और मेरा वीडियो पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कर दीजिए और कोशिश करिए तो एक दो लोगों को मेरा चैनल शेयर भी कीजिए। Thank you दोस्तों, बस आज के लिए इतना ही था। Thank you दोस्तों। फाइनली मैं घर पहुंच चुका हूं और फिर आपसे मुलाकात होती है एक अगले वीडियो में।